दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shalu पाठशाला में। लास्ट क्लास में हमने लाइट रिफ्रैक्शन एंड रिफ्लेक्शन किया था और इस kvs tgtscience की यूनिट में जो लाइट रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन है उसमें ह्यूमन आई भी साथ में इंक्लूड कर रखा है। हमने ऑलरेडी रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों टॉपिक्स लास्ट वीडियो में कवर कर लिए हैं। आज हम शुरू करेंगे the humaneye andcolourfulworld, जो कि इस यूनिट के साथ मर्ज किया गया है। जो ये क्लासेस रहेंगी आपकी, ये kvs, nvs और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है जिसमें जनरल साइंस आती है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी को पता होगा कि आपका kvs का एडमिट कार्ड आ चुका है, तो आप अपने एडमिट कार्ड के डेट को देखते हुए प्रिपरेशन में अच्छे से जुट जाएं मेरे साथ। आपकी यूनिट लगभग कवर होने में आई है, उसके बाद हम मैराथन शुरू करेंगे हर एक सब्जेक्ट के साथ। ठीक है, तो आज शुरू करते हैं फर्स्ट टॉपिक के साथ। और आज का फर्स्ट टॉपिक है refraction of light through a prism. Prism के थ्रू रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट को हमें देखना है। ठीक है, आपने प्रिज्म देखा होगा, आपने जब प्रिज्म देखा होगा तो जो प्रिज्म है वो एक रिफ्रैक्टिव मीडियम है। ठीक है, जिसमें दो प्लेन सरफेसेस होते हैं। क्या होते हैं? दो प्लेन सरफेस होते हैं। कुछ ऐसा आपने देखा होगा, ठीक है, जो आपको स्कूल वगैरह में दिखाया भी होगा। ठीक है, यहाँ पर इसका बेस होता है। ठीक है, तो आपको ये प्रिज्म दिखाई दे रहा होगा। इस, इस प्रिज्म में आपको दिखाई देगा, यहाँ पर आपको दो तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस दिखाई देंगी, ठीक है, और रिफ्लेक्टिंग एजेस दिखाई देंगी। ठीक है, और ये आपको जो येलो कलर से लिखा हुआ है ये है बेस। तो ए बी सी एक फेस ये, डी ई एफ दूसरा फेस ये। ठीक है, तो ये है प्रिज्म। ओके, और ये जो सरफेसेस हैं दोनों के दोनों, ये एक पर्टिकुलर एंगल पर इंक्लाइन करेंगे। ठीक है, तो जो प्लेन सरफेस है जहां से लाइट क्या होती है, पास होती है, उसे हम बोलते हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस। ठीक है, जहां से लाइट पास होती है उसे हम क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्ट, रिफ्रैक्टिंग सरफेस। ठीक है, और जो एंगल होगा दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच में, उसे हम एंगल ऑफ क्या बोलेंगे, प्रिज्म बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एंगल ऑफ प्रिज्म। ठीक है, अगर जो कोई लाइन इंटरसेक्ट कर रही है दो सरफेस के बीच में, उसे हम क्या बोलेंगे, refracting edge of the prism. क्या बोलेंगे, refractive edge of the prism, prism sorry. ठीक है, और दो सेक्शन, जो एक सेक्शन और बच गया है, ठीक है, जो प्रिज्म के परपेंडिकुलर है, ओके, जो परपेंडिकुलर है to the reflecting edge, reflecting edge के जो परपेंडिकुलर है वो क्या है, principal section of the prism.
क्या है? प्रिंसिपल एक्सिस है प्रिज्म का। यहाँ तक आप सभी को समझ आ गया होगा। अब हम टू डी व्यू में देखते हैं कि कौन सा एंगल कैसे होता है यहाँ पर, ठीक है, ओके। तो यहाँ देखिए, आपको यहाँ पर एक ट्रायंगल दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल जो दिखाई दे रहा है आपको, ओके। इसमें जो आपको ये P है, ये P और रे दिख रही है, ये है आपकी इंसिडेंट रे। कौन सी रे है? इंसिडेंट रे, ठीक है। और जब हमने बात की थी एक ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, यहाँ पर जैसे ही ये रे टकराएगी, ये अगर रे यहाँ पर टकरा रही है तो ये क्या करेगी? रिफ्रैक्ट करेगी। इसने यहाँ पर रिफ्रैक्शन दिखाया अपना, ओके, और फिर यहाँ से ये वापस बाहर निकल गई, ठीक है। तो ये कौन सी रे हुई? इंसिडेंट रे, ठीक है। ये कौन सी हुई? इमरजेंट रे, ठीक है। और ये वाली, ये जो आपको मैं अभी रेड कलर में मेंशन करके दिखाऊंगी, ये वाली, ये है रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। समझ में आया? फर्स्ट इंसिडेंट, फिर रिफ्रैक्टेड और फिर इमरजेंट, तीनों समझ में आया, ओके। जब नॉर्मल ड्रॉ करे हैं हमने यहाँ पर ये दो, एक यहाँ एक यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर एक एंगल आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर ये है एंगल आई, ओके। क्या है ये एंगल? आई। और जो आपको यहाँ पर मैं अभी आपको ब्लैक कलर से मेंशन करती हूँ, ये है एंगल are. कौन सा एंगल है? आर, रिफ्रैक्टिव एंगल है ये, ठीक है। और जो इस वाली इमरजेंट रे पे हमने परपेंडिकुलर किया, जो यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो बनेगा एंगल ई, इमरजेंट एंगल, ठीक है। यहाँ तक आप सभी को समझ आ गया होगा। अब आगे देखिए, मैं इसको इरेज करती हूँ। आगे देखिए, आगे आप हमने इन दोनों रेज को एक्सटेंड किया पीछे तक, ठीक है, जहां पर आपको जी पॉइंट दिखाई दे रहा है, ठीक है। और जो आपको ये एंगल डी दिखाई दे रहा है यहाँ पर, तो ये एंगल डी क्या है? एंगल ऑफ डेविएशन। क्या है? एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है, ओके। इतना समझ में आ गया, ठीक है। और जो आपको ये दिखाई दे रहा है ये वाला एंगल, ये है एंगल ऑफ प्रिज्म। क्या है? Angle of prism. तो हमने यहाँ पर क्या क्या देखा? यहाँ पर हमने देखा एक इंसिडेंट रे है, एक रिफ्रैक्टेड रे है, एंगल ऑफ प्रिज्म है, इमरजेंट रे है, साथ में हमने एंगल आई देखा, एंगल are देखा, एंगल ई देखा और एंगल डी देखा, ठीक है, जिसको एंगल ऑफ डेविएशन बोल रहे हैं। यह है refraction of light through a triangular glass prism, ठीक है। क्या है? ट्रायंगुलर ग्लास प्रिज्म, ओके। तो हमने बात की जो प्रिज्म है उस पे रिफ्रैक्टिव मीडियम के अंदर जब हम देखते हैं तो दो प्लेन है सरफेस जो इंक्लाइन करते हैं एक पर्टिकुलर एंगल के ऊपर, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर बेस है, ठीक है, यहाँ पर एक आपको ट्रायंगुलर बेस दिखाई देगा और तीन यहाँ पर आपको लेटरल सरफेस दिखाई देंगे। ठीक है, जब आप प्रिज्म को देखेंगे तो वहाँ पर आपको क्या दिखाई देगा, एक तो ट्रायंगुलर बेस दिखाई देगा और तीन आपको रेक्टेंगुलर लेटरल सरफेस दिखाई देंगे, रेक्टेंगुलर लेटरल सरफेस दिखाई देंगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन यहाँ से बहुत यूनिक क्वेश्चन है कि कितने ट्रायंगुलर बेस हैं, एक ट्रायंगुलर बेस है और तीन रेक्टेंगुलर लेटरल सरफेस है। ठीक है, यहाँ तक आप सभी को समझ आ गया होगा। और एंगल ऑफ प्रिज्म क्या है, दो लेटरल सरफेस के बीच का जो एंगल होता है वो क्या होता है, angle of prism. Okay done, यहाँ तक आप, आप सभी को समझ में आया, इन्हीं वर्ड्स में यही सब कुछ लिखा हुआ है। ठीक है, ये आप सभी के लिए पढ़ने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होता है। डिस्पर्जन ऑफ लाइट को डिस्कवर करने वाले न्यूटन जी हैं। ठीक है, इन्होंने बताया, इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया था ग्लास प्रिज्म के साथ। उन्होंने क्या किया, जो वाइट लाइट है उसको क्या किया, ग्लास प्रिज्म से पास किया और उन्होंने देखा कि जो वाइट लाइट है वो सेवन कलर में क्या हो रही है, सेवन कलर में, सेवन के कलर के मिक्सचर से बनी हुई है। ठीक है, तो उन्होंने यहाँ पर जो देखा वहाँ पर उन्होंने क्या दिखाई दिया, उन्हें विबग्योर दिखाई दिया। क्या दिखाई दिया, विबग्योर दिया, दिखाई दिया। ठीक है, तो ये प्रोसेस है, जो वाइट बीम है जब वो स्प्लिट हुई, ठीक है, देखो हमने एक रिफ्रैक्टिव मीडियम के यू, एक रिफ्रैक्टिव मीडियम को यूज़ करके जब वाइट लाइट को पास किया और वो सात कलर में क्या हुई, सेपरेट हो गए एक तरीके से, स्प्लिट हो गए हैं। सबसे अच्छी बात, स्प्लिट हो गई है वाइट लाइट सेवन कलर्स में जब आपने उसको एक रिफ्रैक्टिव मीडियम से पास किया, तो इसे हम क्या बोल रहे हैं, डिस्पर्जन। ठीक है, तो यहाँ पर आपको डिफरेंट कलर के क्या दिखाई दिए, एक डिफरेंट कलर की जो, यहाँ पर डिफरेंट कलर आपको ऑब्टेन हुए। ठीक है, और वो ऑब्टेन हुए तो ठीक है, तो उस वो एक, एक इंसिडेंस रे से बने हुए थे। ठीक है, एक इंसिडेंट रे थी, वो इंसिडेंट रे आई, उस पे रिफ्रैक्टिव मीडियम पे टकराई, उसके बाद वो साउथ कलर में टूट गई। ये हो गया, ये सेवन कलर हो गए क्या, स्पेक्ट्रम। ठीक है, क्या हो गए, स्पेक्ट्रम। अब दोनों में फ़र्क क्या है, स्पेक्ट्रम में और इसमें क्या, डिस्पर्जन में। देखो डिस्पर्जन होता है वो फिनोमेना जब वाइट लाइट स्प्लिट होती है, ठीक है, किसके थ्रू, प्रिज्म के थ्रू। वो बोलते हैं कि भाई ये कॉन्स्टिट्यूटेड है कलर्स के साथ में बनी हुई है, ठीक है, तो वो है डिस्पर्जन ऑफ वाइट लाइट। ठीक है, जब group of colour, different colour जब एक रे से प्रोड्यूस होते हैं with the help of prism, due to किसके, ड्यू टू डिस्पर्जन के ड्यू टू से हम क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम। क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम। और ये करने वाले कौन थे, आइजैक न्यूटन। कौन थे, आइजैक न्यूटन। एक्सपेरिमेंट को करने वाले कौन थे, आइजैक न्यूटन थे। ठीक है, आप सभी को यहाँ तक समझ आ ही गया होगा। ठीक है, ओके, ठीक है, चलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ।
ठीक है, तो उनका क्या हुआ, उनका इनसे भी मन नहीं भरा, तो उन्होंने क्या किया, ये प्रिज्म लिया, ठीक है, इस प्रिज्म के आगे एक प्रिज्म और रख दिया, ठीक है, और जैसे ही रिकॉम्बिनेशन जो प्रिज्म एग्जैक्टली वैसा ही रखा, तो उन्होंने देखा कि जो ये सेवन कलर्स लाइट है, जो सेवन कलर्स लाइट पे गिरी, तो ये एक बाद में एक वाइट लाइट के रूप में बाहर स्क्रीन पर ऑब्टेन हुई, वाइट लाइट के रूप में ऑब्टेन हुई। ठीक है, तो जो कॉम्बिनेशन था टू आइडेंटिकल ग्लास प्रिज्म का, उससे ये पता चलता है कि जो फर्स्ट लाइट जो प्रिज्म पे गिरी वो सेवन कंपोनेंट से बनी हुई थी, सेवन कलर कंपोनेंट से, और वापस वो सेकंड पे गिरी तो वापस से रिकम्बाइन होके उसने एक वाइट लाइट बना ली। ठीक है, तो यहाँ पर एक्सपेरिमेंट था वो सक्सेसफुल हो गया उनका। उन, और एक्सपेरिमेंट का नाम था recombination of the spectrum of white light. ठीक है, इसके उल्टा रखा था एक प्रिज्म, ये प्रिज्म वन था और ये प्रिज्म टू था। ठीक है, पर बात क्या थी, इन्वर्टेड था ये। ओके, आप सभी को यहाँ तक समझ आया? ठीक है, नेक्स्ट फिर देखते हैं, हाँ इससे एक रिलेटेड फिनोमिना देख लेते हैं। आपने रेनबो देखा होगा, देखा ना रेनबो, नेचुरल स्पेक्ट्रम बनता है स्काई में। देखो जब थोड़ी थोड़ी बारिश आती है तो वहाँ पर हमें एक रेनबो दिखाई देता है। ठीक है, और जो रेनबो दिखाई देता है वो किसका इफेक्ट होता है, डिस्पर्जन का, रिफ्रैक्शन का और रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का। किसके वजह से, जो ये रेन ड्रॉप है, और यहाँ पर जो रेन ड्रॉप है वो एक प्रिज्म की तरह काम करती है। ठीक है, तो रेन ड्रॉप में सिर्फ डिस्पर्जन नहीं, याद रखना डिस्पर्जन भी, रिफ्रैक्शन भी और रिफ्लेक्शन ऑफ सनलाइट, तीनों काम करके यहाँ पर हमें रेनबो दिखाई देता है। ठीक है, क्या दिखाई देता है हमें, रेनबो दिखाई देता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर आप सभी को? ओके, ठीक है, इससे रिलेटेड कुछ और भी फिनोमिना आएंगे जो, अ, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के थ्रू रिलेट करेंगे, उनको हम, उनको हम नेक्स्ट अभी, अ, स्लाइड में पढ़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट फिर आते हैं ह्यूमन आई पे। ओके, ह्यूमन आई हमारी गॉड गिफ्ट आंखें हैं ना, ठीक है, भगवान ने हमें इतनी अच्छी आंखें दी हैं। ठीक है, तो इसके बारे में भी हमें थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि पूरा जो, अ, आई है वो, अ, किस किस, अ, जो पार्ट है उसको हम क्या क्या बोलते हैं, हर, हर पार्ट का क्या काम है, ये भी हमें जानना बहुत ज़रूरी। ठीक है, तो आपको यहाँ पर आंखें दिखाई दे रही होंगी। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, आईलिड बोलते हैं। फिर बीच में ही हमें क्या दिखाई दे रहा है, ब्राउन ब्राउन इरीज, इरीज के बीच में हमें क्या दिखाई देगा, प्यूपिल और स्लेरा। ठीक है, ये सभी आपको दिखाई दे रहा होगा। अब हम जो मेन पार्ट के बारे में बात करेंगे वो हम करेंगे किसके बारे में, सिलियरी मसल्स के बारे में, रेटिना के बारे में, ऑप्टिक नर्व्स के बारे में, ब्लाइंड स्पॉट के बारे में, कोर-, कॉर्निया के बारे में, iris, pupil, aqueous humour and crystalline lens और विट्रियस ह्यूमर के बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं फर्स्ट के साथ में।
फर्स्ट क्या है, पार्ट ऑफ ह्यूमन आई में है, फर्स्ट है कॉर्निया, जो आपको प्रोटेक्टिव और फ्रंट लेयर जो दिखाई देती है आँख की, उसे हम क्या बोलते हैं, कॉर्निया। और ये ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन से बना हुआ है, ठीक है, और लाइट एंटर करती है कॉर्निया के थ्रू, ठीक है। नेक्स्ट है iris. Dark and colourful muscular diaphragm जो होता है उसे हम इरीज बोलते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है आँख की कलर के लिए। तो किसी की ब्राउन होती है, किसी की ब्लैक होती है, किसी की ग्रे होती है, किसी की ब्लू होती है, वो इरीज की वजह से होती है। नेक्स्ट है प्यूपिल। प्यूपिल आपको एक बहुत बहुत छोटा सा पार्ट दिखाई देगा किसके बीच में, इरीज के बीच में, ठीक है, और उसे हम क्या बोलेंगे, प्यूपिल, जो कि अमा कितनी लाइट हमारी आंखों में जानी चाहिए उसकी उसके हिसाब से वो एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। और ये जैसे आप धूप में जाते हैं तो आपका प्यूपिल की कम हो जाती है साइज़, और जैसे आप अंदर आते हैं तो आपकी आंखों का जो प्यूपिल है उसकी साइज़ बढ़ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है सिलरी मसल्स। सिलरी मसल्स है वो आई लेंस को होल्ड करती है प्रॉपर पोजीशन में, ताकि जब आई लेंस की जो शेप है वो एक पर्टिकुलर टाइम तक मेंटेन रहे, और अगर थोड़ा बहुत चेंज होना हो तो सिलरी मसल्स में हेल्प करती है, ठीक है। आई लेंस, आई लेंस होता है कॉन्वेक्स लेंस जो कि ट्रांसपेरेंट होता है, ट्रांसपेरेंट जेली लाइक मटेरियल से बना हुआ होता है, ठीक है। आई लेंस ऐसे आपने देखा कॉन्वेक्स लेंस ऐसा ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, फिर आता है रेटिना। रेटिना वहाँ वो होता है जहाँ पर हमें प्रॉपर इमेज हमारी मिलती है, जबकि वो सीधी है, उल्टी है, कैसी है, कहाँ बनती है, रेटिना पे बनती है इमेज हमारी। फिर दो होते हैं रोड सेल और कोन सेल्स। रोड सेल्स जो होते हैं वो कलर सेंसिटिव होते हैं, ठीक है, और cone cell shape, cone shape के जो सेल हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और रोड सेल्स जो होते हैं वो हमें जैसे ब्लैक एंड वाइट जो दिखता है वो हमें रोड सेल्स की वजह से दिखता है, और जो कलरफुल हमें वॉल दिखाई देता है वो हमें कोन सेल्स की वजह से दिखाई देता है, ठीक है। नेक्स्ट है ऑप्टिक नर्व्स। ऑप्टिक नर्व्स क्या होती हैं, जब आपको सपोज आपको कुछ दिखाई दिया, ठीक है, तो उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके और उसे ब्रेन तक पहुंचाते कि हमें सामने क्या दिखाई दे रहा है, हाथी घोड़ा क्या दिखाई दे रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है ब्लाइंड स्पॉट। ब्लाइंड स्पॉट होता है junction of optic nerve and retina, retina के बीच में और ऑप्टिक नर्व के बीच में जो जंक्शन होता है, ठीक है, जहाँ पर ना तो रोड सेल्स होते हैं ना कोन सेल्स प्रेजेंट होते हैं, उसे हम बोलते हैं ब्लाइंड स्पॉट। और ये सेंसिटिव इनसेंसिटिव है टू द लाइट, ठीक है, ओके। तो आपको यहाँ पे पोजीशन दिखाई दे रही होगी, ये है हमारा लेंस, ये है हमारा कॉर्निया, ये हमारा इरीज है, बीच में यहाँ पे प्यूपिल है, फिर इसके अंदर आपको कुछ लिक्विड लिक्विड दिखाई देता है ना अपनी आंख में जब आप बंद करते हैं खोलते हैं तो इसलिए खुल पाता है वो एक्वेस ह्यूमर की वजह से, ठीक है। आँख जो बीच में खाली है उसमें पूरा विट्रस ह्यूमर प्रेजेंट होता है, यहाँ पर रेटिना होता है जिससे क्या बनती है, इमेज बनती है। ऑप्टिक नर्व से क्या होता है, जितनी भी इंफॉर्मेशन आपकी इमेज यहाँ बनी कि कौन सी इमेज बनी है वो कहाँ तक, ब्रेन तक पहुँचाने वाली नर्व्स ऑप्टिक नर्व्स होती हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आ गया। ये है आपकी बिल्कुल ठीक आंखें, क्या पता कोई खराबी डिफेक्ट हो जाए तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि कौन कौन से डिफेक्ट है, उनको ठीक कैसे कर सकते हैं हम।
ठीक है, और उससे पहले हम पावर ऑफ अकोमोडेशन देखते हैं आँख का। देखो, एक नियर पॉइंट होता है, एक फार पॉइंट होता है। अब बोलते हैं कि 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा आपको कॉपी को अपनी आंखों के पास नहीं लेके आना। तो 25 क्या हुआ, एक नियर पॉइंट की लिमिट है आँख की। अगर आप उससे आगे लेके जाएंगे तो आपकी, आपकी आंखों पे जोर आएगा, जिससे आपकी आंखें खराब हो सकती हैं और आपको क्लियरली नहीं दिखाई देगा क्या पास की चीज़ें। ठीक है, नेक्स्ट है फार पॉइंट। फार पॉइंट क्या है आपका, कि आपके कहाँ तक आपकी आंखें और किसी ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पा रही हैं, वो है फार पॉइंट। ठीक है, और नॉर्मल आई की इन्फिनिटी होती है। ठीक है, नेक्स्ट है range of vision, distance between, जो डिस्टेंस है किसके बीच में, बहुत पास पॉइंट का और फार पॉइंट का, दूर के और पास के आँख के पॉइंट का, उसे हम क्या बोलते हैं, रेंज ऑफ विजन। ठीक है, नेक्स्ट है power of accommodation. Power of accommodation होता है कि आंखें किसी नियर या फिर पास या दूर के ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पा रही हैं और उस एबिलिटी को बोलते हैं हम पावर ऑफ अकोमोडेशन। ठीक है, तो आपको फार पॉइंट पे है, यहाँ पर आपको आपकी इमेज कहाँ बन रही है, प्रॉपर रेटिना पे। ठीक है, अगर ये इमेज इससे आगे बने या पीछे बने तो ये होते हैं आँख के कुछ defects जिनके बारे में हम अभी बात करेंगे। ठीक है, यहाँ तक आप सभी को समझ आ गया होगा। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें आप अपने यूट्यूब चैनल, चैनल shalu पाठशाला को, और अपनी तैयारी को ज़बरदस्त करना शुरू कर दें। आपका एडमिट कार्ड आ चुका है। नेक्स्ट देखते हैं, फर्स्ट डिफेक्ट देखते हैं, मायोपिया। इसको, इसका दूसरा नाम है नियर साइटेडनेस। तो आपको मायोपिया मुश्किल आ सकता है, यहाँ पर आपको वर्ड यूज़ कर सकते हैं वो नियर साइटेडनेस। ठीक है, ओके। फर्स्ट ये क्या होता है, मायोपिया उनको होता है जिनको पास की चीज़ें साफ दिखाई देती हैं लेकिन दूर की चीज़ें क्लियरली नहीं दिखाई देती। ठीक है, अब आप पास बिना चश्मे के आप पास की चीज़ों को पढ़ सकते हैं लेकिन दूर की चीज़ों को नहीं देख पाते हैं। इसका रीज़न क्या है, आई बॉल है वो बढ़ जाती है, ठीक है, जो एक्सिस कर्व है कॉर्निया का उसकी वजह से, ठीक है, या फिर आपकी पावर है वो इंक्रीज हो गई है, मतलब आपकी फोकल लेंथ कम हो गई है आई लेंस की। ठीक है, देखिए ये नॉर्मल आई है, यहाँ पर आपकी इमेज बन रही थी रेटिना पे, लेकिन अगर आपको मायोपिया है तो आपकी रेटिना पे ना बन के कहीं बीच में इमेज बनेगी। ठीक है, रेटिना तक वो पहुंच नहीं पाएगी। तो इसके करेक्शन के लिए आप क्या करते हैं, क्या यूज़ करते हैं आप यहाँ पर, आप यहाँ पर कॉनकेव, कॉनकेव लेंस यूज़ करते हैं। और जैसे ही आप कॉनकेव लेंस यूज़ करेंगे तो आपकी जो इमेज है वो प्रॉपरली रेटिना पे बननी शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो जिनको मायोपिया होता है वो कॉनकेव लेंस यूज़ करते हैं। कौन से लेंस यूज़ करते हैं, कॉनकेव लेंस यूज़ करते हैं। और इससे क्या होता है, फोकल लेंथ को सुटेबली इमर्ज करके उसे प्रॉपरली रेटिना पर इमेज बनाने में हेल्प करते हैं। ठीक है, तो ये था मायोपिया जिसमें आप कॉनकेव लेंस यूज़ कर रहे हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मायोपिया में कौन से लेंसेज यूज़ किए जाते हैं और उसमें फोकल लेंथ बढ़ती है या कम होती है। ठीक है, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन बन जाता है इस वाली स्लाइड से। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट है हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया में आपको पास के ऑब्जेक्ट बिल्कुल क्लियर दिखाई नहीं देंगे, ठीक है, पर दूर की चीज़ें आपको बिल्कुल साफ दिखाई देंगी। मायोपिया बहुत कॉमन है एज कंपेयर टू हाइपरमेट्रोपिया। ठीक है, हाइपरमेट्रोपिया में आपकी आईबॉल का साइज डिक्रीज हो जाता है और डिक्रीज पावर भी डिक्रीज होता है, जिसकी वजह से फोकल लेंथ क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। ठीक है, ठीक है, ये है आपकी नॉर्मल आंखें जहां पर आपकी रेटिना पे प्रॉपर क्या बन रही है, इमेज बन रही है। लेकिन अगर हाइपरमेट्रोपिया है, अगर आपको दूर के ऑब्जेक्ट क्लियरली नहीं दिखाई, सॉरी पास के ऑब्जेक्ट क्लियरली नहीं दिखाई दे रहे, तो आपकी इमेज रेटिना से पीछे बन रही है कहीं। ठीक है, और इसको रेटिना पे लाने के लिए हम यहाँ पर कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करते हैं। कॉन्वेक्स लेंस क्या करते हैं, फोकल लेंथ को एडजस्ट करते हैं, क्योंकि फोकल लेंथ क्या हो गई है, बढ़ गई है। इसको एडजस्ट करने के लिए आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, कॉन के कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करना पड़ेगा और आपकी इमेज प्रॉपरली रेटिना पर आ जाएगी। तो हाइपरमेट्रोपिया को करेक्ट करने के लिए आप कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पर फोकल लेंथ बढ़ जाती है। ठीक है, एज कंपेयर टू मायोपिया, क्योंकि उसमें फोकल लेंथ कम हो जाती है। ठीक है, ओके, यहाँ तक समझ आया। नेक्स्ट टॉपिक आता है स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होता है। देखो, जब रिफ्लेक्शन होता है लाइट का किसी भी ऑब्जेक्ट पे, तो वो क्या होता है, वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर, जैसे लाइट सोर्स है, क्या लाइट आपने जैसे सन से लाइट गिर रही है, तो वो किसी ऑब्जेक्ट पे टकराती हैं। जैसे वो ऑब्जेक्ट पे टकराएंगी तो वो क्या करती हैं, अपनी डायरेक्शन किसी भी डायरेक्शन में लेके जाती है, स्कैटर्ड हो जाती है, फैल जाती है एक तरीके से। ठीक है, तो जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट है एक तरीके से, जैसे कलर्स होते हैं वो स्कैटर्ड होते हैं, तो वो डिपेंड करते हैं कि आपके आसपास जो पार्टिकल्स हैं वो किस साइज़ के प्रेजेंट हैं। ठीक है, तो जो फाइन पार्टिकल्स हैं वो स्कैटर्ड मेनली ब्लू कलर को करते हैं, ठीक है, ब्लू लाइट को करते हैं। लेकिन जो लार्ज पार्टिकल्स हैं, जैसे जो लार्ज साइज़ के जो स्कैटर्ड लाइट हैं वो लॉन्गर वेवलेंथ की होती हैं। ठीक है, तो उनके बेसिस पे कुछ फिनोमिना होते हैं। पहले स्कैटरिंग ऑफ लाइट देखते हैं दोबारा से। जब एक लाइट फॉल होती है कुछ सस्पेंडेड पार्टिकल्स पे, तो वो डाइवर्ट हो जाती है अपने पाथ से, किसी भी रैंडम डायरेक्शन में आपको दिखाई दे रही होंगी, कहीं भी मूव कर रही है, तो उस फिनोमिना को बोलते हैं हम स्कैटरिंग ऑफ लाइट। ठीक है, क्या बोलते हैं, स्कैटरिंग ऑफ लाइट बोलते हैं। ठीक है, ओके, ठीक है, तो इस पे फिनोमिना देखते हैं। मैं आपको बताती हूँ इसका जो फिनोमिना, फिनोमिना आ सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट फिनोमिना आता है यहाँ पर टिंडल इफेक्ट। क्या आता है, Tyndall effect scattering of light में।
ये तो आपको दिखाई, देखो खिड़की से छोटा सा अगर छेद होता है वहाँ से एक लाइट आती है, है ना, और कुछ पार्टिकल मूव करते दिखाई देते हैं, वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से होता है। नेक्स्ट है, सेकंड आता है कलर ऑफ स्काई, ब्लू होता है, किसकी वजह से होता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से होता है। थर्ड है आपको जो कलर होता है सनराइज का और सनसेट का, वो कैसा दिखाई देता है? रेड दिखाई देता है, ठीक है, रेड दिखाई देता है सनराइज, तो वो किस वजह से होता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से होता है। किसी वजह से होता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से होता है। तो ये फिनोमिना आपको याद रखने हैं कि एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन में कौन-कौन से फिनोमिना आते हैं और स्कैटरिंग ऑफ लाइट में कौन-कौन से फिनोमिना आते हैं, ठीक है। तो ये आपको इतना समझ आ गया होगा, ओके, ठीक है। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट में अगर आपको देखो, अगर आपको ब्लू स्काई दिख रहा है, ठीक है, ब्लू स्काई दिख रहा है तो उसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो आपको ब्लू ही क्यों दिखाई देता है? क्योंकि जो ब्लू लाइट है वो यहाँ पर स्कैटर कर रही है। क्या कर रही है वो लाइट यहाँ पर स्कैटर कर रही है, इसलिए आपको स्काई ब्लू दिखाई देता है, ठीक है। और सनराइज और सनसेट में क्या है, देखो सनराइज और सनसेट में जो मैक्सिमम लेंथ है एटमॉस्फेयर में, वो जैसे ब्लू लाइट है और क्या है, रेड लाइट है, तो जो ब्लू लाइट है यहाँ पर उसकी शॉर्टर वेवलेंथ होती है, ठीक है, ओके, ठीक है। तो रेड कलर क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि यहाँ पर लॉन्गर वेवलेंथ है उसकी, तो हमारी आंखों तक वही पहुँच पाती है, तो इसलिए हमें स्काई जो है रेड दिखाई देता है सनसेट और सनराइज़ के टाइम पे, ठीक है। जैसे एस्ट्रोनॉट ऊपर जाते हैं, ठीक है, हाई एल्टीट्यूड पे, तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर उन्हें सिर्फ अंधेरा दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर स्कैटरिंग ऑफ लाइट तो है ही नहीं। अगर स्कैटरिंग ऑफ लाइट नहीं है तो वहाँ, वहाँ पर पार्टिकल्स भी नहीं है, तो वहाँ पर इसलिए स्कैटरिंग ऑफ लाइट पॉसिबल नहीं है कि वहाँ पार्टिकल्स नहीं है। अगर पार्टिकल्स नहीं है तो वहाँ पे ब्लैक ही दिखाई देगा हमें, ठीक है। एक फिनोमेना यहाँ पर ही आ गया है। नेक्स्ट है white colour of the cloud, same वही वाली बात है कंपेयर टू वेवलेंथ। तो यहाँ पर जो ये फिनोमेना है ये भी स्कैटरिंग ऑफ लाइट के अंडर ही आता है, ठीक है। नेक्स्ट है red colour of the danger signal. जो सिग्नल्स होते हैं उनके रेड कलर दिखाई देते हैं ना, रेड लाइट्स पे या फिर कहीं जो डेंजर का साइन होता है वो इसीलिए दिखाई देता है क्योंकि लॉन्गर वेवलेंथ है। अगर लॉन्गर वेवलेंथ होगी तो हमें क्या दिखाई देंगी, जो लाइट है वो अच्छे से हमारे तक पहुंच पाएगी क्योंकि उसमें स्कैटरिंग कम प्रेजेंट है, स्कैटरिंग ज़्यादा नहीं होगी तो हमें क्या दिखाई देंगी, जो सिग्नल है वो प्रॉपरली हमें हमारी आंखों तक पहुंच पाएंगे, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर एक टॉपिक और देख लेते हैं। यहाँ पर एक होता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। क्या होता है? Atmospheric refraction. एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन में क्या है कि जो अर्थ है वो यूनिफॉर्म, आपको पता है throughout the density up down में प्रॉपर तो है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ फिनोमेना होते हैं कि दूर भी है अर्थ, तो फर्स्ट फिनोमेना क्या होता है, ट्विंकलिंग, इसमें होता है ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स।
ठीक है, आपको जो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स हैं वो पूछ सकते हैं किस फिनोमेना के अंडर है, वो है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के अंदर। ठीक है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। साथ में यहाँ पर, यहाँ पर आपको एक और दिखाई देगा, advance sunrise and delay sunset, two time वाला, टू मिनट्स पहले और टू मिनट बाद तक आपको सनसेट और सनराइज ऐसा दिखाई देता है। ठीक है, तो ये जो फिनोमिना होता है ये भी किसके अंदर आता है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के अंडर आता है। ठीक है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के अंडर आता है। ओके, तो दो minute after the sun has below the origin, तो जैसे ओरिजिन के बिलो जाता है तो हमें तब तक और सनसेट और सनराइज में दो दो मिनट का फ़र्क दिखाई देता है। ठीक है, तो ये फिनोमेना आते हैं किसके अंडर, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के अंडर। ठीक है, तो ये जो टॉपिक था रिफ्रैक्शन वाले जो टॉपिक के बाद था, जिसमें ह्यूमन आई हमें पढ़ना था, साथ साथ में हमें कुछ फिनोमेनास पढ़ने थे जिसमें हमें एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन करना था, स्कैटरिंग ऑफ लाइट करना था, और साथ साथ में क्या करना था, डिस्पर्जन करना था और स्पेक्ट्रम करना था। तो हमने आज ये प्रॉपरली जो टॉपिक है वो कवर कर लिया है। ठीक है, तो इन टॉपिक के अंदर आपको ये क्वेश्चन आ सकता है कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट में कौन-कौन से फिनोमिना आते हैं, तो आपको उसमें से एक ऑप्शन को टिक करना होगा। ठीक है, तो ये था आज का टॉपिक। ठीक है, तो शुरू करते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक को, जिसमें हम अभी तो इसके क्वेश्चंस लेके आएंगे दोनों चैप्टर्स के। ठीक है, तो जो भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर से रिलेटेड होंगे उन क्वेश्चन को हम आज डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तब तक के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल Shalu पाठशाला को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपका एडमिट कार्ड आ चुका है तो आप अपनी तैयारी में जुट जाएं। ठीक है, अभी हम मैराथन शुरू करेंगे, मैराथन में आपको हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ हम डील करेंगे। ठीक है, तो तब तक के लिए आप अच्छे से अपनी तैयारी शुरू करें। Okay, thank you all. Like करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें आप अपने यूट्यूब चैनल Shalu पाठशाला को। प्लीज़ प्लीज़ शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मेरे को भी मोटिवेशन मिले और हम और वीडियोस को आगे बना, बनाने, बनाने के साथ आपके साथ डिस्कस करना भी अच्छा पसंद करें। ठीक है, thank you.